के साथ हमाने अगले दर्शक के साथ जूट जाते हैं हमाने साथ संभाजी नगर से रोहिद जूट चुके है रोहिद जी नमशकार बताइए पहले तो बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे मुझे मोखा जिया मेरा सवल पुछने के लिए मेरे पास तीन स्टॉक है सर जी अलो हां पताइए और हाली में आठ दिन पहले ओला एलेक्ट्रिक लिया है एक सो पैतलिस के बाव पर ठीक है उसकी छेसों कॉंडेटी है तीनों में मैं दो से तीन साल दे सकता हूं तो रिक्वेस्ट तो यू के फ्लीज मुझे आप गाइड कर पाएंगे तो बहुत अच्छा हो है ओला एलेक्ट्रिक अपने क्या हो लोगा है फ़ुकर ओला ए पर इनकी खरीदारी है और नगाने स्टेंचि आपने विने उनिकूरा इन्द्रीक पर थे क्वृण्य कि मैयन रखना चाहते है तो यहां पर फंडमेंटली वैसे तो तीन से शे मैने काफी छोड़ा टाइम हो मेरे क्याल से पहले तो अनिवारियों का डिस्क्लोजर देना NMDC, NBCC और Ola Electric तो NMDC और NCC में बुनियादी तर्क पर खरीदारी की राय है मैं ये रहे, मैं राय जो दे रहा हूँ वो बुनियादी तर्क आधार पर है लंबी अवदी के लिए और मेरे क्याल से इन्होंने अपने परशन में कहा था कि इनका निवेश की समय सीमा जो है वो शायद 2-3 साल है आप उनसे फिर से पूछ सकते हैं अगर मैंने सही सुना या गलत सुना तो अगर इतने ही लंबी समय सीमा है तो निश्चिन दो करके बने रहे पहली बात ओला एलेक्ट्रिक का जहां तक सवाल है तो हमारी चैनल एटीनाव सोदेश पर IPO जब आने वाला था तो 76 के भाव पर हमने लंबी अवदी के लिए ओला एलेक्ट्रिक में निवे किये उसकी अगले साल दिवाली के आसपास मिलने शुरू हो जाएगी और खुद की जो नई इलेक्ट्रिक बैट्री की जीगा फैक्ट्री है उसका भी उतपादन तब तक आ जाएगा जिससे मेरे क्याल से कॉस्ट एफेक्टिवनेस जो है वो आ सकती है एक अजार पानसो कर का नुकसान भी है बैलेंशिट पर तो इसको दूर करने के लिए काफी लंबा समय लगेगा मेरे ख्याल से अगर उला इलेक्ट्रिक में आप अपनी समय सिमा बढ़ा सकते हैं डाय तीन साल कर सकते हैं और अगर गिरावट में आप और जोड़ना चाहे करीबन 100 रुपए के आस-पास या उसके नीचे तो वो जोड़ भी सकते हैं और NBCC और NMDC में अनिवारिया है कि आप लंबी अवदी के लिए बने रहें